सब्सक्राइब करे एश्ट्रो गुरुजी चैनल को और साइड में लगे बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे नए अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले जै माता दिमित्रू आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में मित्रू आज आपको हम बताने जा रहे हैं नवरात्री के दूसरे दिन की वरत कथा माता ब्रह्मचारिनी की कथा एवं पूजा विधी आज आपको बताएंगे तो दूसरा दिवा से 7 अप्रेल 2019 रविबार के दिन है इस दिन माता ब्रह्मचारिनी की पूजा अर्चना विधी पुर्वक यदि हम करते हैं और इनकी कथा को सरद्धा पुर्वक सुनते हैं तो इससे अमोग फलो की प्राप्ती हमको होती है तो माता ब्रह्मचारिनी मा दुरगा का दूसरा सुरूप है इनकी उपासना नवरात्री के दूसरे दिन की जाती है ब्रह्म का अर्थ होता है तपस्या और चारिनी यानि आचरन करने वाली अर्था तपस्या का आचरन करने वाली मा ब्रह्मचारिनी यह देवी सांत और नि बाएं हात में कमंडल होता है देवी ब्रह्मचारिनी साक्षात ब्रह्म का सुरूप है अर्था तपस्या का मूर्तिमान रूप इस देवी के अन्य नाम है जिसे तपस्चारिनी अपरना उमा और इस दिन साधक का जो मन है स्वाधिस्थान चक्र में इस्थित होता है यानि प्रफम चरणी माता पारवती के जीवन काल का वह समय था जब वे भगवान शिव को अपने पती के रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या कर रही थी। प्रफम चरणी की करपा से मनुष्य को सरवत्र सिध्धी मिलती है और विजय स्री की प्राप्ती होती है तथा जीवन के अनेक समस्याओं यों परेशानियों का नास होता है तो भगवती को नवरात्र के दूसरे दिन चीनी का भोग लगाना चाहिए अथ्वा मिठाई का भोग प्रफम चरणी माता की पूजन इस प्रकार से इस दिन करना चाहिए देवी ब्रम चरणी की पूजा का विदान इस प्रकार से है कि सबसे पहले आपने जिन देवी देवताओं यों गणों और योगिनियों को कलस आदी में आमंत्रित किया है उनकी फूल अक्षत रोली पूजा करें उन्हें दूद, दही, शकर, घरत और मधु से इसनान कराएं वह देवी को जो कुछ भी प्रसाद अरपित करें उसमें से एक एक अंश उन्हें भी अरपन करें तो प्रसाद के पस्चात आचमन और फिर पान सुपारी भेंट करके इनकी प्रदिक्षना करें कल दस देवता की पूजा करने के बाद इसी प्रकार नवगरह देवता, दस दिखपाल देवता, नगर देवता, गराम देवता आदी की पूजन करें इनकी पूजा के पस्चात मा ब्रमचारिनी की पूजा करें क्योंकि प्रदान देवी की पूजा सबसे बाद में की जाती है तो देवी की पुजा करते समई, सबसे पहले हातों में पुश्प ले करके देवी का ध्यान करना चाहिए जो इस प्रकार से हैं करपद्मा भ्याम मक्ष मालाम कमंदलुम देवी प्रसीदटू मै ब्रह्म चारिन्य नमत ताहं इसके पश्चात देवी को पंचामरस से श्नान कराएं यदि आप मंत्र नहीं बोल सकते हैं तो इस मंत्र का उच्चरन कर सकते हैं ओम ब्रह्म चारिन्य नमा हम और फिर इस प्रकार माता का ध्यान करें फिर भांती भांती के फूल अक्षत कुमकुम सिंदूर उनको अरपन करें देवी को लाल पुष्प अवश्य अरपन करना चाहिए कमल का फूल विशेश करके उनको अरपन करना चाहिए या इसकी माला बना करके पहनाएं तो देवी की प्रसनता होती है और फिर प्रसाद और आचमन के बाद पान सुपारी भेंट दक्षिना चड़ा करके शुद्ध गीं और कपूर मिला करके देवी की आरती करना चाहिए और इन मंत्रों से देवी का ध्यान करना चाहिए ओम्वंदि वांचितला भाय चंद्रार्धकत शेकराम जप माला कमंडलु धरा ब्रह्मचारिनिम्शुभामम गौर वर्णाम स्वादिष्ठान सिता दुतिया दुरगात्रिनेत्रामम धवला परिधाना ब्रह्मरूपा पुष्पालंकार भूशितामम परमवंदना पल्लवर धराम कांत कपूला पीन पयो धरामम कमनियाम लावनयम स्मरेर मुखी निमगन नाभी नितंबनिम्मम इस प्रकार देवी से हाद जोड करके प्रारतना करना चाहिए और देवी के कुछ इस्त्रोत्र पाठ इनका स्रवन इस दिन कर सकते हैं इनका अमोग फल मिलता है एकागर इस प्रकार से उनका इस्त्रोत्र है और फिर देवी कवच को इसके बाद धारन करना चाहिए इसे सुनना चाहिए स्रद्धा पूर्वक सुनने से इसका पूर्णफल मिलता है कवच इस प्रकार से है त्रिपुरा मेरदयम पातू ललाटे पातू शंकर भामिनी अरपना सदा पातू नेत्रो अरधरीचा कपोलों पंच दसी कंठे पातू मध्य प्रदेशे पातू महेश्वरीं शोडशी सदा पातू नाभोग रहो चपादियों अंगम प्रत्यंग सतत प इस प्रकार इस कवच को धरन करने से सरीर की रक्षा होती है माता की विशेश क्रपा मिलती है तो मित्रो आसा करता हूँ कि आपको हमारी यह ग्यानवरदक जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेर अवश्य करें धन जैमातादी मित्रो फिर मिलेंगे